स्टूडेंट्स, OnlineTyari channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके लेटेस्ट वीडियो देखें सबसे पहले।
Hello friends, very good evening. मैं सुरेंद्र पांडे लेकर हाजिर हुआ हूं 4 दिसंबर 2018 के current affairs. और जैसा कि आपको पता है, हमारे current affairs daily Monday to Sunday शाम को 6 बजे प्रस्तुत होते हैं। और ये जो हमारे current affairs हैं, इसको हम लोग जो है 360 डिग्री अप्रोच भी बोलते हैं। क्यों? Because हम यहाँ पे current affairs के अलावा जो है इनके इर्द गिर्द जो भी जीके हैं या रिलेटेड जीके हैं जिनके एग्जाम में आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं, उन्हें भी यहाँ पर डिस्कस करते हैं। इसके अलावा जो है हमारा जो करंट अफेयर सेशन है, इसमें जो है ये काफ़ी लेटेस्ट और अपडेटेड रहता है। हम उसी दिन के इवेंट्स कवर करते हैं। जैसे कि आज 4 दिसंबर है तो हम 4 दिसंबर के इवेंट्स ही कवर करते हैं। और कोशिश ये रहती है कि आप लोगों को उम्दा कंटेंट और उम्दा current affairs जो है सबसे पहले पहुंचे। इसके अलावा जो है आप जो है हमारे current affairs को अगर रोज देखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन दबाना है, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन निरंतर बेसिस पर मिलता रहे और आप एक भी वीडियो मिस ना करें और अपने सक्सेस के चांसेस को 101% सुनिश्चित करें। ठीक है, इसके अलावा आप लोगों को हमारे वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने करंट अफेयर सेशन की कल के क्वेश्चन ऑफ the day से। कल का हमारा जो पहला क्वेश्चन ऑफ the day था वो था कि भारत में सबसे तेज चलने वाली ट्रेन कौन सी है। So which is the fastest train in India. तो कई लोगों ने शताब्दी दिया, कईयों ने गतिमान दिया और कईयों ने ट्रेन 18 दिया। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर है ट्रेन 18, क्योंकि परसों जो है इसका टेस्ट हुआ था तो उस टेस्ट में ट्रेन 18 ने 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को पार कर लिया और इसके साथ ही ये जो है सबसे तेज चलने वाली ट्रेन बन गई है। और ये जो ट्रेन 18 है, हमने बहुत पहले डिस्कस किया था कि ये जो ट्रेन 18 है ये ऑटोमेटेड रहेगा। That means कि इसमें ड्राइवर की जरूरत नहीं रहेगी, ये पूरा का पूरा ऑटोमेटेड रहेगा। और ये जो है किसको रिप्लेस करेंगे, ये शताब्दी एक्सप्रेस को रिप्लेस करेंगे। किसको? तो शताब्दी एक्सप्रेस को रिप्लेस करेंगे। ठीक है, और शताब्दी एक्सप्रेस कितनी चलती है तो हमें जैसा पता है इसकी मैक्सिमम स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर और जो गतिमान है इसकी भी लगभग यही स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर। ठीक है दोस्तों, तो ये था आपका भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन का परसों जो है यानी परीक्षण हुआ सफलतापूर्वक और ये जल्द ही इंडक्ट की जाएगी। चलिए अब शुरुआत करते हैं अपने करंट अफेयर क्वेश्चन की। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है।
सो पहला क्वेश्चन करने से पहले दोस्तों, जैसे हम लोग पिछले एक हफ्ते से कह रहे हैं कि आपके जो भी पिछले हफ्ते के डाउट्स रहेंगे आप हमको जो है कमेंट बॉक्स में पूछे और कल जो है हम आपके सारे डाउट्स का निवारण करेंगे। कल अपने 10 बजे जो लाइव सेशन होगा जिसमें मैं आपके सामने हाजिर होऊंगा, उसमें हम लोग आपका डाउट जो भी है उसको क्लियर करेंगे। So don't miss the current affairs live video which will clear the doubt of last week at 10 AM। So हम लोग 10 AM पे आपके सामने ठीक प्रस्तुत हो जाएंगे। ओके, तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि 2018 बैलन डी और पुरस्कार किसने जीता? So who won the 2018 Ballon d'Or award? ठीक है, सो बैलन डी और अवार्ड किस किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये फुटबॉल के क्षेत्र में जो है सबसे बड़ा अवार्ड है, इसे हम लोग फुटबॉलर ऑफ the year के नाम से भी जानते हैं। तो ये अवार्ड जो है किसको मिला है? तो जी हाँ, ये अवार्ड मिला है लुका मोद्रिक को। किसको? तो लुका मोड्रिक को ये अवार्ड मिला है। और लुका मोड्रिक किस कहाँ के खिलाड़ी हैं? तो ये जो है क्रोएशिया के खिलाड़ी हैं। कहाँ के हैं? तो क्रोएशिया के खिलाड़ी हैं। और हमें जैसा पता है अभी जो रशिया में वर्ल्ड कप हुआ था, कहाँ हुआ था रशिया वर्ल्ड कप? तो आपका रशिया में। सो रशिया में जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें जो है क्रोएशिया फाइनल में, ठीक है, फाइनल में आपका किससे हार गई थी? तो फाइनल में फ्रांस से हार गई थी। तो फ्रांस जीता था, क्रोएशिया हारी थी और फ्रांस जो है विजेता बना था। ठीक है, और जो है इसके अलावा जो है क्रोएशिया लुका मोद्रिक को अभी कुछ ही दिन पहले जो है फीफा का जो है बेस्ट प्लेयर का भी अवार्ड मिला था। ठीक है, क्या मिला था? तो फीफा का भी बेस्ट प्लेयर का अवार्ड मिला था। किसको? लुका मोद्रिक को। ठीक है, चलिए अब देखते हैं जरा बैलन डी अवार्ड के बारे में। तो ये देखिए, ये हैं आपके कौन? ये हैं आपके लुका मोद्रिक, ठीक है, जो कि क्रोएशिया के खिलाड़ी हैं। और ये जो है लेडी हैं जिनको कि बैलन डी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। और पहली बार ऐसा है कि बैलन डी और अवार्ड जो है महिलाओं में भी दिया गया है। किसमें? तो महिलाओं में भी बैलन डी और अवार्ड जो है पहली बार दिया गया है। तो उससे पहले जो है हम लोग जानकारी देख लेते हैं जरा बैलन डी और के बारे में। ठीक है, सो बैलन डी और के बारे में अगर बात करें तो 1956 में फ्रांस फुटबॉल ने इनॉग्रल बैलन डी और अवार्ड दिया था। और ये किसको दिया था? स्टैनली मैथ्यूज को दिया था। किसको? तो स्टैनली मैथ्यूज को दिया था, जो ब्लैकपूल क्लब के लिए खेलते थे और ये इंग्लैंड के खिलाड़ी थे। कहाँ के थे? इंग्लैंड के। ठीक है, फिर 1995 में जो है इस बैलन डी और अवार्ड को क्या है कि किसी भी खिलाड़ी के लिए किसी भी ओरिजिन का हो उस तक एक्सटेंड कर दिया गया था, लेकिन कंडीशन ये थी कि वो खिलाड़ी यूरोपियन क्लब्स के लिए खेलेगा।
फिर 2007 में ये जो है ग्लोबल हो गया ट्रूली, क्योंकि ये किसी भी क्लब का हो या कहीं भी किसी भी कंट्री का खिलाड़ी हो उसको दिया जाने लगा। और बीच में यानी कि 2010 से 2015 के बीच में जो है बैलन डी अवार्ड फीफा और फ्रांस फुटबॉल द्वारा संयुक्त रूप से दिया जाता था। और इस दौरान जो है 2010 में जो पहला अवार्ड इस फॉर्मेट में दिया गया था किसको दिया गया था? तो आपके लियोनेल मेसी को दिया गया था। लेकिन 2016 में फिर से फीफा और जो बैलन डी और है ये दोनों अलग हो गए और अब ये इंडिपेंडेंटली दिया जाता है। अब यहाँ पे ये तो हैं Luka Modric. कौन है ये? Luka Modric हैं, ठीक है, Luka Modric. अब नीचे जो बैलन डी और अवार्ड में जो फीमेल है इनॉग्रल जिनको मिला है अवार्ड, ये कौन है? तो ये है आपकी अदा हेगरबर्ग। कौन है? अदा हेगरबर्ग। सो अदा हेगरबर्ग ये नॉर्वे की खिलाड़ी हैं। कहाँ की है? तो नॉर्वे की खिलाड़ी हैं। ये पहली महिला है जिनको बैलन डी और अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि नौसेना दिवस 2018 का विषय क्या है? So what is the theme of navy day 2018? So भारतीय नौसेना मिशन तैनात और कॉम्बैट रेडी, ये इसका सही ऑप्शन है, यानी कि Indian navy mission deployed and combat ready, ये 2018 का जो नेवी डे है उसका विषय है। ठीक है, अब ये आइए देखते हैं कि भारतीय जो नौसेना दिवस है ये हर एक साल 4 दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है। तो 4 दिसंबर को ये हर एक साल मनाया जाता है, तो ये क्यों मनाया जाता है आइए देखते हैं। तो ये जो है यानी कि 2018 का एडिशन, ये जो है 47वां संस्करण है या 47th addition है। इसका थीम है Indian navy mission deployed and combat ready. ठीक है, और ये इसलिए मनाया जाता है क्योंकि आज ही के दिन 4 दिसंबर 1971 को इंडो पाक वॉर 1971 के दौरान भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन ट्राइडेंट लॉन्च किया और कराची हार्बर को निस्तो नाबूद कर दिया। तो कराची हार्बर ऐसा बताते हैं कि लगातार जो यहाँ पे तेल डिपो था 7 दिन तक जलता रहा और जो है 7 दिन बाद उसको कंट्रोल कर पाए थे। उसके बाद जो है इंडियन नेवी ने दिसंबर 8 और 9 को ऑपरेशन पाइथन लॉन्च किया और इसके साथ ही पाकिस्तान नेवी का कंप्लीट ब्लॉकेड किया इंडियन नेवी ने और बुरे तरीके से पाकिस्तान नेवी को हराया। और कहने का मतलब यह है कि ये सबको पता है कि ये जो 1971 का वॉर था भारत ने मात्र जो है 14 दिन में जीता, क्योंकि वॉर जो स्टार्ट हुआ था वो 3 दिसंबर को चालू हुआ था और खत्म हुआ 16 दिसंबर को। सो मात्र 14 दिन में ये लड़ाई जीती गई थी। ठीक है, अब उस दौरान मतलब किस शिप या सबमरीन का यूज किया गया था कराची हार्बर को ध्वस्त करने के लिए, ये भी आपको बता देते हैं। तो पहले तो विद्युत क्लास मिसाइल बोट जो थे ये कितने थे? टोटल 3 थे। और इसको कमांडर कौन थे? इसके कमांडर तो कमांडर बीबी यादव जो है इसको कमांड कर रहे थे। इसके अलावा जो है दो Arnala class anti submarine corvette थे, इसमें इस पूरे फ्लीट में शामिल थे या इस पूरे ऑपरेशन ट्राइडेंट में शामिल थे। ठीक है, अब जब बात हुई है नेवी डे की तो भारतीय नौसेना के बारे में भी पता होना चाहिए। तो भारतीय नौसेना जो है 5 सितंबर 1612 में इसकी नींव रखी गई थी। कब? 5 सितंबर 1612 में इसकी नींव रखी गई थी। और 1930s में जो है इसका नाम बदल के रॉयल इंडियन नेवी कर दिया गया था। किसका? तो इसका नाम बदल के रॉयल इंडियन नेवी किया गया था। और 1950 में आज़ादी के बाद इसका नाम बदलकर इंडियन नेवी रखा गया। ठीक है, और पहले चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन थे? तो ये वाइस एडमिरल RD Katari थे, जो कि 22 अप्रैल 1958 के बने थे। और जो अब के यानी कि अब के present chief of naval staff कौन है? तो एडमिरल सुनील लंबा जो है ये present chief of naval staff है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए, हमने यहाँ पे जो है इंडियन नेवी का जो है स्ट्रेंथ के बारे में बात किया है। तो अगर बात करें तो इंडियन नेवी विश्व में 7वीं सबसे शक्तिशाली नेवी है, 7th strongest navy in the world है। क्या है ये? 7th strongest navy in the world है। और ये आंकड़े जो हैं किसके हैं? ये आंकड़े हैं global fire index. So global fire index 2018 का डाटा है ये, और इसके हिसाब से भारतीय नेवी जो है 7th strongest navy in the world है। और भारत के अंदर जो टोटल नेवल एसेट्स हैं ये 295 हैं, जिसमें से एयरक्राफ्ट कैरियर्स 3 हैं और एक सर्विस में है। सबमरीन्स 15 हैं, फ्रिगेट्स 14 हैं, डिस्ट्रॉयर्स 11 हैं, कॉर्वेट्स 23 हैं, पेट्रोल क्राफ्ट 139 और माइन वॉरफेयर क्राफ्ट 6 हैं। सो कुल मिला के 295 एसेट्स हैं भारतीय नेवी के अंदर। और ग्लोबल फायर इंडेक्स 2018 के हिसाब से ओवरऑल अगर पावर इंडेक्स की बात करें, यानी कि एयरफोर्स, आर्मी और नेवी के टर्म्स में, तो भारत जो है चौथा सबसे शक्तिशाली देश है विश्व का। किसके बाद? तो यूएस, रशिया, चाइना और फिर इंडिया आता है। यूएस, रशिया, चाइना और फिर जो है इंडिया आता है। तो फोर्थ स्ट्रॉन्गेस्ट जो है पावर इन the world है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमारा तीसरा क्वेश्चन है कि किस राज्य के कौशल विकास के लिए भारत ने एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ 85 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए। So for skill development of which state India signed 85 million dollar loan agreement with ADB, यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो किसके साथ? तो आपका उड़ीसा इसका करेक्ट आंसर है। तो उड़ीसा ओडिशा में स्किल डेवलपमेंट या कौशल विकास के लिए भारत ने एशियाई विकास बैंक के साथ 85 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया। अब जानकारी देखिए हमें क्या क्या बटोरना है। तो पहले एडीबी के बारे में, इसकी स्थापना हुई थी 19 दिसंबर 1966 में, ठीक है। मोटो है fighting poverty in Asia and the Pacific. Headquarters है मनीला फिलीपाइंस में, मेंबरशिप है फिर 67 कंट्रीज और प्रेसिडेंट है ताकेहिको नकाओ। कौन है प्रेसिडेंट? तो ताकेहिको नकाओ। अब बात करें ओडिशा की, तो भारत के नक्शे में ओडिशा कहाँ है आपका? ये रहा। तो ओडिशा के गवर्नर कौन है? Ganeshi Lal. Chief minister Naveen Patnaik. Capital है आपका भुवनेश्वर और चीफ जस्टिस है जस्टिस KS Jhaveri, जो कि जुलाई में ही, अगस्त में ही जो कि चीफ जस्टिस बनी थी। कौन? तो जस्टिस KS Jhaveri, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब हमारा चौथा क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने सांसदों और विधायकों के आपराधिक मामलों में प्रत्येक जिले में विशेष अदालतों की स्थापना के लिए किस दो राज्यों को निर्देशित किया है? So which two states were directed by the Supreme Court to set up special courts in each district in MPs and MLAs criminal cases? तो आपको बताना है किन दो राज्यों को सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है कि वो स्पेशल कोर्ट्स की स्थापना करें हर एक डिस्ट्रिक्ट में, सो that कि जो भी सांसद या विधायक हैं उनके खिलाफ जो है केसेस, क्रिमिनल केसेस उनको डील किया जा सके। तो ये इसमें करेक्ट आंसर क्या है आपका? केरल और बिहार। कौन है? तो केरला एंड बिहार। तो पहले केरला की बात करें तो केरला के सीएम कौन है? तो केरला के सीएम है आपके पिनरी विजयन। कौन है? तो पिनरी विजयन जो है यहाँ के सीएम है। फिर बात करें गवर्नर की, तो गवर्नर कौन है आपके? पी सदाशिवन है। पी सदाशिवन जो कि भूतपूर्व चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। और कैपिटल क्या है? तो कैपिटल आपकी है त्रिवेंद्रम, ठीक है। क्या है? तो त्रिवेंद्रम है। अब बिहार की अगर बात करें तो बिहार में जो सीएम है ये हमें पता है कौन है, तो नीतीश कुमार यहां के चीफ मिनिस्टर हैं। गवर्नर आपके हैं लालजी टंडन, लालजी टंडन। और जो कैपिटल है वो क्या है? तो कैपिटल आपकी सबको पता है, तो पटना यहां की कैपिटल है, ठीक है। चलिए अब पांचवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा पांचवा क्वेश्चन है कि भारत सूडान विदेश कार्यालय परामर्श का आठवां सत्र कहां आयोजित किया गया? So where was the 8th session of the foreign office consultations between India and Sudan held? तो ये कहां हुआ आयोजित? तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ। तो कहां? तो नई दिल्ली में ये आयोजित हुआ। अब जब सूडान की बात हुई है तो आइए जरा सूडान के बारे में जानकारी इकट्ठा करें। तो ये देखिए, सूडान जो है एक अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का एक देश है और ये अफ्रीका का जो है पहले चौथा सबसे बड़ा देश हुआ करता था। तो आपका ये रहा सूडान। इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी खार्टूम है। और खार्टूम जो है हमें पता है ये व्हाइट नाइल व्हाइट नाइल और प्लस ये ब्लू नाइल के, जहां पे व्हाइट नाइल और ब्लू नाइल का संगम होता है तो वहीं पे खार्टूम स्थित है। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? तो प्रेसिडेंट है Omar al Bashir, prime minister है मुताज मौसा, करेंसी है सुडानीज पाउंड और कैपिटल खार्तूम। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमारा छठा क्वेश्चन है कि where was the second meeting of the NITI Forum for the North East held. So उत्तर पूर्व के लिए नीति फोरम की दूसरी बैठक कहां आयोजित की गई? तो ये कहां आयोजित की गई? तो आपका गुवाहाटी में जो है ये आयोजित की गई। और ये जो NITI forum for north east है ये वहां के डेवलपमेंट को एक्सेलरेट करने के लिए बनाया गया था। कब? तो फरवरी 2018 में। और इसकी पहली बैठक कहां हुई थी? तो इसकी पहली बैठक अगरतला में हुई थी, जो कि त्रिपुरा की राजधानी है। और इसके जो है इसको को चेयर कौन कर रहा है? तो पहले तो है doctor Rajiv Kumar. So doctor Rajiv Kumar जो कि नीति आयोग के वाइस चेयरमैन है वो इसके चेयरमैन है। और इनके अलावा कौन है? तो डोनर मिनिस्ट्री के जो मंत्रालय है, डोनर मंत्री कौन है, यानी कि development of north east region के मंत्री कौन है? तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह। डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो है ये डोनर मिनिस्टर हैं और डॉक्टर राजीव कुमार ये नीति आयोग के चेयरमैन हैं। तो ये दोनों जो हैं इस फोरम को को चेयर कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमारा सातवां क्वेश्चन है कि भारत के वित्त सचिव के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? So who has been appointed as the finance secretary of India. तो इनको आज ही नियुक्त किया गया है। कौन है ये? तो ये है आपके अजय नारायण झा। कौन? तो अजय नारायण झा। और ये 1982 बैच के आईएएस ऑफिसर हैं, मणिपुर कैडर के। कहां के हैं ये? मणिपुर कैडर के हैं। और 60 साल ही होने में इनको मात्र 2 महीने ही बचे हैं। उससे पहले इनको क्या किया है? वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। और ये किसकी जगह ले रहे हैं? तो ये हसमुख अधिया की जगह ले रहे हैं, जो कि नवंबर 30 को रिटायर हो गए थे। और इससे पहले जो है अजय नारायण झा जो हैं ये क्या थे? ये एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी थे। क्या थे? एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी थे। और अजय भूषण पांडे का भी नियुक्ति हुई, तो ये क्या है? ये राजस्व सचिव हैं, रेवेन्यू सेक्रेटरी या राजस्व सचिव। ठीक है, सो राजस्व सचिव कौन है? अजय भूषण पांडे, जो कि पहले UIDAI के CEO थे, यानी कि जो आधार कार्ड देखता है, unique identity authority of India, तो उसके पहले ये अध्यक्ष थे अजय भूषण पांडे। और सुभाष चंद्र गर्ग जो हैं ये इकोनॉमिक अफेयर्स सेक्रेटरी हैं। क्या है ये? ये इकोनॉमिक अफेयर्स सेक्रेटरी हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
ये रहे आपके अजय नारायण झा जी, ठीक है। चलिए आठवां क्वेश्चन देखते हैं कि जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए 2021-25 की अवधि के लिए विश्व बैंक द्वारा निवेश की जाने वाली राशि क्या है। So what is the amount to be invested by World Bank for the period 2021-25 to fight climate change. तो कितना निवेश करेगा वर्ल्ड बैंक? तो आपका 200 अरब डॉलर या फिर 200 बिलियन डॉलर जो है वर्ल्ड बैंक निवेश करेगा क्लाइमेट चेंज से फाइट करने के लिए। और जिसमें जो है वर्ल्ड बैंक डायरेक्टली जो है कितने, तो डायरेक्टली डॉलर 100 बिलियन जो है डायरेक्ट देगा और बाकी जो बचे 100 बिलियन डॉलर हैं ये उसके जो अदर ग्रुप मेंबर्स हैं वो देंगे। तो ये ग्रुप में कौन से हैं? तो हमें जैसा पता है कि वर्ल्ड बैंक ग्रुप जो है कुल मिला के इसमें 5 इंस्टीट्यूशंस हैं। तो जिसमें कौन कौन है? International Bank for Reconstruction and Development, International Development Association, International Finance Corporation, Multilateral Investment Guarantee Agency और फिर International Centre for Settlement of Investment Disputes. तो इसमें से ऊपर के जो दो हैं इसको हम बोलते हैं वर्ल्ड बैंक। क्या बोलते हैं इसको? इनको बोलते हैं हम वर्ल्ड बैंक। और IDEA को हम लोग बोलते हैं सॉफ्ट लोन विंडो, क्योंकि ये जो है डेवलपिंग कंट्रीज या लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को क्या करता है कि बहुत ही सस्ते रेट्स पे कर्ज देता है। कौन? तो अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ, सो इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन। और बात अगर इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन की करें तो IFC जो है ये प्राइवेट कंपनीज को फाइनेंस करता है, ठीक है, और ये भी वर्ल्ड बैंक का एक हिस्सा है। तो इसमें से IB यानी कि ये दोनों जो है डायरेक्टली 100 बिलियन डॉलर देंगे और बाकी जो तीन एजेंसीज हैं वो 100 बिलियन डॉलर देगी, ये तीन एजेंसीज, ठीक है। तो अब वर्ल्ड बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी जुलाई 1945 में। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और मेंबरशिप इसमें 193 कंट्रीज हैं। प्रेसिडेंट है इसके जिम योंग किम और चीफ इकोनॉमिस्ट भारतीय मूल की हैं शांता देवराजन, ठीक है। तो ये इतनी जानकारी है। और यहां पे एक और जानकारी क्या है, हम वर्ल्ड बैंक के साथ ट्विन सिस्टर्स किसको बोलते हैं? तो ट्विन सिस्टर्स अगर IMF को भी मिला दें तो इनको हम लोग ट्विन सिस्टर्स बोलते हैं, क्योंकि ये दोनों वर्ल्ड बैंक और IMF Bretton Woods से आए थे। किससे आए थे? ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के बाद आए थे और इनको हम ट्विन सिस्टर्स भी बोलते हैं। और जो इनके द्वारा 1990 में जो रिफॉर्म यानी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म की जो बात होती है, यानी कि जिसमें आप लिबरलाइजेशन करते हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं वॉशिंगटन कंसेंसस। क्या बोलते हैं? तो वॉशिंगटन कंसेंसस, क्योंकि IMF और वर्ल्ड बैंक दोनों ही वॉशिंगटन में है और ये दोनों ही हैं जो कि एक इकोनॉमी में रिफॉर्म की बात करते हैं, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म की, ठीक है, इसलिए हम लोग वॉशिंगटन कंसेंसस इनको बोलते हैं। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हमारा नवा क्वेश्चन है कि भालू पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहां शुरू हुआ? So where did the international conference of bears begin? So कहां हुआ ये? 4 दिन का समिट जो है ये आगरा में इसकी शुरुआत हुई, ठीक है, और आगरा क्या है आपका यूपी में है। चलिए अब बढ़ते हैं 10वें क्वेश्चन की ओर। हमारा 10वां क्वेश्चन है कि ISSF की न्यायाधीश समिति के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन है? So who is the first Indian to be elected to ISSF जज कमेटी, यानी ISSF से मतलब है इंटरनेशनल शूटिंग फेडरेशन, ठीक है। अभी हाल ही में हमने देखा था ना कि ISSF का जो हाईएस्ट अवार्ड ब्लू जो स्टार है वो किसको मिला था? तो अभिनव बिंद्रा का, और वो क्या थे? ISSF के एथलीट कमेटी के चेयरमैन थे 2014 से 2018 के बीच में। अब आपको बताना है कि पहले भारतीय ISSF जजेस कमेटी में कौन है? तो ये है आपके पवन सिंह, जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं किसके? तो National Rifle Association of India के, ठीक है। So National Rifle Association of India के ये सेक्रेटरी जनरल हैं। और रणिंदर सिंह कौन है? ये NRAI के ये प्रेसिडेंट हैं, और ये ISSF के क्या हैं? ये ISSF के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, ठीक है दोस्तों। सो ये ISSF के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं और ये पहले भारतीय हैं जो ISSF के वाइस प्रेसिडेंट बने हैं। और ISSF का हेडक्वार्टर कहाँ है, हमने भी बात की थी, तो ये आज का म्यूनिक में है और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1907 में, ठीक है दोस्तों। तो ये था आज का हमारा करंट अफेयर क्वेश्चन। और अब देखते हैं अपना क्वेश्चन ऑफ the day. तो हमारा क्वेश्चन ऑफ the day है कि where is the 62nd national shooting championship competition being held. So 62वां राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप प्रतियोगिता कहां आयोजित की जा रही है? A Jodhpur, B Mount Abu, C Jaipur या डी न्यू दिल्ली। तो दोस्तों आपको अपना आंसर कमेंट बॉक्स में देना है और हम कल शाम को ठीक 6 बजे हाजिर होंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों को इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि we will be live tomorrow at 10 AM to clear the doubts of last week. तो आप लोगों को अगर आज भी कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ लें, क्योंकि कल है 10 बजे हम लोग आपके डाउट्स को क्लियर करने के लिए लाइव आपके सामने हाजिर होंगे। ठीक है दोस्तों, तो तब तक के लिए अलविदा, thank you and good night. And yes, don't forget to like, share and subscribe.